नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sarkari Today News के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आप सभी के लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि फाइनली रेलवे टीसी की नई भर्ती की सूचना जारी हो चुकी है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको रेलवे टिकट कलेक्टर, टीसी और गुड गार्ड्स की भर्ती की पूरी जानकारी देंगे। दोस्तों यहां पर बम्पर भर्ती है, 4000 पदों पर यह भर्ती की अपडेट आ चुकी है। आज की इस वीडियो में हम आपको रेलवे टीसी की इस पूरी भर्ती की जानकारी देंगे। दोस्तों वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, आपको बताएंगे इस भर्ती की पूरी जानकारी के बारे में। तो आगे बढ़ने से पहले दोस्तों अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कर दें, दोस्तों में शेयर करें। इसी प्रकार नौकरियों की जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाइएगा। तो चलिए दोस्तों जल्दी से आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आज की नई भर्ती के बारे में जो कि निकाली जा रही है रेलवे टीसी की नई भर्ती। तो दोस्तों रेलवे टीसी के अलावा एक और नई वैकेंसी है रेलवे की तरफ से। तो आज की इस वीडियो में आपके लिए दो वैकेंसी की अपडेट है। दोस्तों यहां पर सैलरी आपको मिलेगी तीस हजार रुपए पर मंथ। ऑल इंडिया के कैंडिडेट्स आवेदन कर सकते हैं, मेल और फीमेल। सो फ्रेंड्स आज के वीडियो काफी खास होने वाला है आप सभी विद्यार्थियों के लिए। वीडियो में अंत तक बने रहेगा, आपको बताएंगे दोनों ही वैकेंसी की जानकारी स्टेप बाय स्टेप। तो आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आपको लेकर चलते हैं सीधा ऑफिशियल वेबसाइट पर, आपको स्टेप बाय स्टेप दोनों वैकेंसी की जानकारी देते हैं। तो हमारी वेबसाइट पर आने के लिए, जानकारी लेकर के अप्लाई करने के लिए गूगल में सर्च करें Sarkari Today News dot com. दोस्तों जैसे ही आप गूगल में सर्च करेंगे Sarkari Today News dot com, वैसे ही आप सीधा हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। तो सबसे पहले नंबर वन वैकेंसी की बात करते हैं जो कि नॉर्थ सेंट्रल रेलवे की तरफ से आ चुकी है, एनसीआर की तरफ से। दोस्तों 480 पदों पर यह वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। पोस्ट जो है यहां पर फिटर की है, वेल्डर की है, मैकेनिक की है डीएसएल में। वहीं कारपेंटर की भी वैकेंसी की सूचना जारी हो चुकी है, इलेक्ट्रीशियन की वैकेंसी भी है। तो टोटल जो है 480 पद है। अप्लाई केवल आपको दोस्तों ऑनलाइन ही करना होगा। इस वैकेंसी के लिए ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट्स आवेदन कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस में दोस्तों इस वैकेंसी के लिए आपकी कोई भी एग्जाम नहीं होगी, ना ही कोई आपका इंटरव्यू होगा। सीधी भर्ती है, बिना परीक्षा बिना इंटरव्यू के। और यहां पर आपकी जो एज लिमिट है 15 से 24 साल है और आयु सीमा में छूट अलग से है रिजर्व कैंडिडेट्स को। वहीं एप्लीकेशन फीस जो है जनरल ओबीसी के लिए 170 है और एससी एसटी पीडब्ल्यूडी और फीमेल के लिए 70 रुपए है। पेमेंट जो है दोस्तों आप ऑनलाइन करा सकते हैं किसी भी माध्यम से। वहीं एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है 10वीं के साथ अगर आप आईटीआई हैं तो आप इस वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकते हैं। 17 मार्च से लेकर के 16 अप्रैल तक इसकी लास्ट डेट है आवेदन करने की। आवेदन करने का लिंक ये रहा नोटिफिकेशन के साथ में। चलिए दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं रेलवे की दूसरे नंबर की भर्ती की जो निकाली जा रही है टिकट कलेक्टर की और गुड गार्ड्स की। जी हां दोस्तों यहां पर इंडियन रेलवे की तरफ से एक अपडेट है जो कि रेलवे ग्रुप सी की वैकेंसी है, जिसके अंतर्गत यहां पर टिकट कलेक्टर के 3000 पदों की सूचना है, साथ ही साथ गुड गार्ड्स के 1000 पद हैं। तो कुल मिलाकर के 4000 पदों पर यह भर्ती की अपडेट है। अप्लाई केवल आपको दोस्तों ऑनलाइन ही करना होगा। ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट्स आवेदन कर सकते हैं। मतलब कि ये जो भर्ती है भारत के किसी भी राज्य के कैंडिडेट्स अगर आप रहते हैं कहीं भी किसी भी राज्य में तो आप अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों आपको बता दें कि यहां पर सैलरी जो है इक्कीस हजार से इक्यासी हजार रुपये पर मंथ आपको सैलरी मिलेगी। वहीं सिलेक्शन प्रोसेस में आपकी सबसे पहले सीबीटी टेस्ट होगा, उसके बाद आपका फिजिकल एंट्रेंस टेस्ट होगा, उसके बाद मेडिकल टेस्ट होगा, साथ ही साथ आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी होंगे। और वहीं एज लिमिट जो है 18 से 30 साल अगर आपकी है तो आप आवेदन कर पाएंगे, ठीक है। उम्र सीमा जो है 18 से 30 साल होना अनिवार्य है। उसके अलावा आयु सीमा में छूट भी है रिजर्व कैंडिडेट्स को। वहीं दोस्तों एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है यहाँ पर मांगी गई है 10वीं, 12वीं और एनी ग्रेजुएट पास यहाँ पर क्वालिफिकेशन है। तो अगर आपके पास में ये क्वालिफिकेशन है, योग्यता है तो आप अप्लाई कर पाएंगे। दोस्तों साथ ही साथ आपको बता दें यहाँ पर एक शॉर्ट नोटिस है जो काफी तेजी से वायरल हो रहा है, यहाँ पर आकर के आप चेकआउट कर सकते हैं, पूरी जानकारी है। यहाँ पर बताया जा रहा है कि मार्च में इसके आवेदन चलेंगे, तो मार्च में भी इसके आवेदन होने की संभावनाएं भी बन सकती है, तो हो सकता है इसके आवेदन मार्च में शुरू हो जाएं। फिर भी दोस्तों अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो तो कमेंट जरूर कीजिएगा इस वैकेंसी के रिगार्डिंग। तो आवेदन करने का लिंक मिलेगा आपको हमारी वेबसाइट पर, अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट पर भी चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।